नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Sarkari ITI यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी द्वारा जारी किए गए technician grade one signal and technician grade three post के बारे में। आपको बता दें कि इसके लिए आप लोग 9 मार्च 2024 से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसका अंतिम तिथि 8 अप्रैल 2024 रखा गया है। इसमें देख पाइएगा आपको टोटल पोस्ट आपको यहाँ पर 9144 देखने को मिलेगा, जिसमें आपको टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल के लिए एक हज़ार बानवे पोस्ट और टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के लिए आप यहाँ पर देख पाइएगा आठ हज़ार बावन पोस्ट रखा गया है। इसके लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो आपका उम्र जो होना चाहिए अठारह से छत्तीस साल के बीच में होना चाहिए टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल के लिए, और अठारह से तैंतीस ईयर्स होना चाहिए टेक्नीशियन ग्रेड थ्री। इसका पे लेवल देखिएगा, टेक्नीशियन ग्रेड वन का उनतीस हज़ार दो सौ रुपये है, जबकि टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए आप देख पाइएगा उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये इसका पे लेवल रहने वाला है। इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं सबसे पहले आप Annexure-A को ओपन कर ले। उसके बाद आपको यहाँ पर देख पाइएगा पोस्ट नेम आपको यहाँ पर शो होगा। इसमें से आप देखिएगा टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल के लिए यदि आप अप्लाई करते हैं तो आपके लिए बैचलर डिग्री होना चाहिए, वो भी साइंस स्ट्रीम से, जिसमें आपका फिजिक्स हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक्स हो सकता है, इसके अलावा कंप्यूटर साइंस हो सकता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो सकता है। ठीक है, आप ये सब सब्जेक्ट आपका है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या इसके अलावा आपके पास थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या आपका डिप्लोमा से एबव कोई डिग्री होना चाहिए तो आप जो है ग्रेड वन सिग्नल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल के लिए। इसके अलावा जो और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का है आप यहाँ पर देख पाएंगे, इनमें से आपको किसी एक में अप्लाई करना होगा तो आपके पास क्वालिफिकेशन में class tenth pass plus ITI का डिग्री चाहिए। ठीक है, आप टेंथ पास और आईटीआई की डिग्री आपके पास है तो आप इनमें से ग्रेड टू के लिए, ग्रेड थर्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको इनमें से क्या क्या देखना है, तो आप सबसे पहले आपको जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई करना है आप यहाँ पर ट्रेड देख लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखिएगा, यहाँ पर ट्रेड देख लीजिएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखना है। क्वालिफिकेशन में देखना क्या है, जैसे कि आप यहाँ पर देखिएगा मैट्रिकुलेशन प्लस आपको आईटीआई पास होना चाहिए, एससीवीटी या एनसीबीटी किसी में से आप पास हो सकते हैं, जिसमें से आपका ट्रेड में fitter, carpenter, welder, plumber, pipe fitter होना चाहिए। इसके अलावा आप यहाँ पर देख पाइएगा, या तो आप जो है मैट्रिक पास हैं और साथ में आप जो है अप्रेंटिसशिप किए हुए हैं तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर ध्यान देकर इस नोटिस को अच्छे से देख लेंगे, रीड कर लेंगे। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर पोस्ट में देख लीजिएगा कि किस पोस्ट में कितना सीट अवेलेबल है, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पाइएगा टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल के लिए आप यहाँ पर देखिएगा डब्ल्यू आर रीजन में यू आर में 38, एस सी में 10, एस टी में 3। इसी प्रकार आपको यहाँ पर सेट मैट्रिक्स दिया गया है। आप यहाँ से सीट को देख सकते हैं और देखने के बाद ही आपको जो अच्छा लगे कि इसमें आपको करने में चांस मिले तो आप उसके लिए अप्लाई कर लीजिएगा। इसका अप्लाई करने का वीडियो आपको जैसे लिंक ओपन होता है तो आपको बताया जाएगा कैसे आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने से पहले सबसे पहले आप यहाँ पर देख पाइएगा format of caste certificate for S C and S T candidate. तो सबसे पहले आपको यह फॉर्मेट का सर्टिफिकेट बनवा लेना होगा जिसे सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट कहा जाता है। तो आप इसे प्रिंट आउट निकाल के बनवा लीजिएगा ताकि आपको फॉर्म फिलअप करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। आपको यहाँ पर ओबीसी का भी फॉर्मेट दिया गया तो ओबीसी का फॉर्मेट बनवा लीजिएगा। किस प्रकार से फॉर्मेट को तैयार करना है आपको उसका वीडियो चैनल पर मिल जाएगा, आप उसे देख के तैयार कर सकते हैं। धन्यवाद।